नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Janmanch News और मैं हूं देवेंद्र कुमार। इस वक्त मैं वैशाली जिला के अंतर्गत हाजीपुर प्रखंड के अंतर्गत पहेतिया पंचायत के अंतर्गत पहेतिया गांव का दौरा कर रहा हूं, जहां पर बाढ़ आई हुई है। कई महीनों से यहां पर बाढ़ आई हुई है, लेकिन मदद के नाम पर इस तरह से कोई भी योजना का लाभ इन्हें नहीं मिल रहा है। इस वक्त पहेतिये क्षेत्र से ये तीन बार मुखिया रह चुके हैं, इस बार हाजीपुर जिला परिषद के लिए चुनाव लड़ रहे हैं। चुनाव आया तब याद आया आपको ये क्षेत्र?
नहीं नहीं सर, हम बराबर आते हैं। 2007 में भी बारिश इसी तरह हुआ था तो मैं आया हूँ, लोगों को सुविधा दिया हूँ। और इस बार भी हम चार पांच नाव चलवा रहे हैं महिलाओं लोग के लिए, जो हमारे माँ बहन को आने जाने में कहीं कठिनाई नहीं हो। आप पूछ सकते हैं जनता से।
चन्द्रेश्वर राय जी, आप ये बताइए, यहाँ से लगभग चुनाव जो जीत के गए हैं पप्पू पासवान जी, उनका फर्ज बनता है कि आए, जनता के बीच में आए, मिले जुले, लोगों की समस्या सुने। आखिर क्या वजह हो सकती है कि वो मिलने के लिए नहीं आए हुए?
अब इस स्थिति में जब पंचायत के पास जब वोट का समय है फिर भी नहीं आए तो तो जनता बताएगा भाई।
आ?
अभी तक ना अलन है। नहीं आया।
तो आप ये बताइए, ये जो स्थिति बनी है इसके पीछे वजह क्या हुआ है?
बारिश का पानी से के अलावा बाढ़ का भी पानी आ गया है। पहेतिया थाथन का स्थिति बहुत बुरा है। सरकार निकम्मा है, सोया हुआ है। कम से कम विधायक जी भी आते, सांसद महोदय आते, कुछ गरीब का कुछ खाने पीने का
आपने सूचना दिया था विधायक जी को, सांसद महोदय को?
सब मालूम है उनको, सब नेट पर बैठे बैठे उनका एक से एक आदमी काज करता सब बता रहा है। उनका तबीयत खराब है, वो वो पार्टी विशेष पर आ जाएंगे, ज़्यादा हम बोलेंगे ना तो जिला परिषद का चुनाव जो हम लड़ रहे हैं तो पार्टी विशेष पर ले लेंगे, इसलिए हम विशेष नहीं बोलना चाहते हैं। ये निर्दलीय चुनाव है, कोई पार्टी का चुनाव नहीं है, इसलिए हम थाथन पहेतिया पर विशेष ध्यान दे रहे हैं कि सबसे गरीबी है दोनों पंचायत में है।
चन्द्रेश्वर जी बताइए, पहेतिया के साथ बेरुखी क्यों?
पता ना सबसे अधिक यहाँ से मतदान उनको मिलता है, बेरुखी क्यों है वो जानेंगे, उनका समय जाने।
सरकार कहती है कि हम सब लोगों को राहत सामग्री पहुंचाते हैं बाढ़ के दौरान। पाँच महीना से स्थिति बनी हुई है, आप भी लगातार का दौरा कर रहे हैं, सरकारी योजना का लाभ मिल रहा है इन लोगों को?
चिवड़ा मीठा कोई दिया है? एक कनवा चावल दिया है कोई? जाने भगवान उसका इंसाफ करेगा। अब हम क्या करें, हम जहाँ तक सकते हैं, हम तो अमर ज्योति बस के मैनेजर है, पच्चीस तीस हज़ार रुपये का महीना कमा लेते हैं, उसी में से लोग को हम दान करते जा रहे हैं बस।
ये जो स्थिति बनी हुई है, अब इससे मुक्ति दिलाने के लिए आप क्या करेंगे इन लोगों के लिए?
अब जहाँ तक संभव होगा प्रयास करेंगे जो लोग को सुविधा मिले, जल्दी पानी यहाँ से समाप्त हो जाए। इसके लिए विधायक महोदय से, सरकार से आग्रह करते हैं जो जल्दी पानी यहाँ से निकासी किस तरह से होगा, डीएम साहब से बात करके पानी को निकासी कराया जाए।
जी हाँ, इस वक्त पहेतिया पंचायत के अंतर्गत पहेतिया गांव में जो बाढ़ की स्थिति बनी है, बात करने के लिए भी हमारे साथ हैं हाजीपुर के जिला परिषद प्रत्याशी चंदेश्वर राय जी, जिन्होंने बताया है कि जहाँ तक दम होगा, जहाँ तक ताकत होगी हमारी, इस मैं इस चीज़ों का मदद करूँगा। और इसके साथ साथ यहाँ के जो विधायक हैं अवधेश सिंह, उनको भी बताएँगे और शायद उन्होंने बताया भी है, वो जान भी रहे हैं कि स्थिति क्या है। क्योंकि इतनी बड़ी स्थिति है, पाँच महीना से बनी हुई है, लेकिन अब तक इन्हें राहत के नाम पर कुछ नहीं मिला है। अब थोड़ा सा जनता की राय ले लेते हैं कि जितना बात इन्होंने कहा है, क्या स्थिति बनी है। थोड़ा आप आगे आइए। यहाँ की आम जनता है, ये बताइए, ये जो बता रहे हैं चंदेश्वर जी मदद, को मदद मिला है मुखिया के द्वारा,
नहीं कभी नहीं। नहीं मिला है।
विधायक से?
कोई भी आदमी से नहीं मिला यहाँ पे। एकदम जनता दिल लाला कर रहा है अभी के डेट में। सबको जानता है कि नहीं कि सब लाला करता है खाना बिना पीना बिना पानी बिना समूचा बिना तरह से अभी के डेट में। लोग मालूम है समूचा। देखिए बच्चा आप देखिए कि बच्चा क्या है कहाँ पर है नहीं है आप देखिए कम से कम ठीक है।
स्थिति बना हुआ है बच्चा लोग को।
अब विधायक हो या मुखिया तो सरपंच हो चाहे कोनो।
दे, देख सकते हैं कि महिलाएँ डूबी हुई है, इस स्थिति में रह रही हैं। इस बाढ़ वाली पानी से ना जाने कितने तरह की बीमारी हो सकती है।
इसमें ज़्यादा बीमारी का एक्सेस ज़्यादा है कि खाली अभी के डेट में जार बुखार फीवर लगातार अभी अगला हो रहा है।
आप बताइए, सब लोग लगे हुए हैं।
देखिए महिला लोग को।
वो सबका क्या होता है?
अब ये देखिए स्थिति है, बीमारियां तो हो सकती है, लेकिन लगे हुए यहाँ के प्रतिनिधि हैं, चुनाव लड़ेंगे ये और सेवा करेंगे जनता को। और फिलहाल तो मेरे नज़र में तो एक यही आया है मदद करने के लिए, लेकिन अब तक ना मुखिया, ना विधायक, ना सांसद। प्लीज़ हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए। आपका धन्यवाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।